मेरे घनिस्ट मित्रों, नमस्कार, आज साथ जनवरी 2021 है और आज के इस EFEIS के लाइफ मेनेजमेंट में मैं आप सभी का हारदी करूप से स्वागत करता हूँ फ्रेंट्स आईए शुरुवात करते हैं हमारे जो कूरियन साहब रहे हैं मेरे समसे कूरियन साहब ही कहना जादा बेहतर होगा उनके जीवन के छोटे छोटे उन टुकुडों से जो हम सब के सामने हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में यूं कहले जे कि एक तरह कमार्ग दर करते हैं फ्रेंट्स उन्नीश सो इकीस के छबीस नवंबर को इनका जन्म हुआ था ठैच छलिए हम इस पर नहीं जाते जब वो 19 यर्स के थे 19 यर्स की एज में जादा तर लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं इन्होंने भी ग्रेजुएशन कर लिया साइन्स से ग्रेजुए इसके बाद उन्होंने बकायदे इंजिनरिंग कॉलेज में एडमीशन ले लिया अब आप देखी कि जब वो इंजिनरिंग कॉलेज में एडमीशन ले रहे हैं तो क्या क्या कर रहे हैं बकायदे उन्होंने अपने कॉलेज को रिप्रेजन किया टैनिस में सोचके देखी बै प्रेजेंट कर रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि यह जो चार खेल थे इन चारों खेलों में से किसी भी एक खेल को वे अपने कैरियर के रूप में चुन सकते थे और हो सकता है कि उनके मन में ये बात आई भी हो उन्होंने कुछ कोशिस भी की हो बहुत इस पस्ट इस बारे में कोई बात नहीं बताई गई है ठीक है अब आप देखे कि वो फिजिक्स से ग्रेजुएशन कर रहे हैं इंजीनियरिंग करने के लिए कॉलेज में अडमिशन ले रहे हैं और वहां बकायदे वे इतने गेम्स में अपने कॉलेज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और साथ ही कैड़ चुने गए ये बात है देखे उनने सो चालिस के आसपास की उसमें भी बेस्ट कैड़ चुने जा रहे हैं अब आप देखे हैं कि वो चार गेम खेल रहे हैं उसमें अपने कॉलेज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और जब वो बकायदे इनिवर्सिटी के ट्रेनिंग कोर में शामिल हुए तो वे वहां भी अपने बटायलियन के बेस्ट कैड़ेट चुने गए तो फ्रेंट्स उनके पिता का निधन हो गया अब उन्हें कुछ न कुछ करना था वर्गिस सहब चाहते थे कि वे फौज में जाएं और आप देखे कि बटायलियन के वेस्ट कैड वर्षी थे उनको जो जमशेदपूर में टाटा की कमपनी है टिसको टाटा आयरन एंड स्टील कमपनी वहां नौकरी मिल गई अब आप देखे कि वे नौकरी कर रहे हैं ठीक है चले इसी समय उन्हें पता लगा कि जो ब्रिटिस सरकार है उसमय भारत पर ब्रिटिस सरकार का आधी पत्य था अब जानते हैं किस समय की बात करते हैं उन्निस सो सहताली से पहले की बात कर रहे हैं तो ब्रिटिस गवर्मेंट ने ये निरने लिया कि यहां से 500 लोगों का चैयन करके बताब 500 इंडियन्स को सेलेक्ट करके और फॉरेन में एजूकेशन के लिए भेजा जा पास्चुराइजेशन क्या है अब वर्गिस सहाब को पास्चुराइजेशन के बारे में मालूम नहीं था लेकिन फिर भी उन्होंने अंदाजा लगा करके बताया कि मैं इसके बारे में जानता तो नहीं हूँ लेकिन शायद कोई एक ऐसी प्रोसेस है जिसके जरिये जो इसके बारे में कभी सुना नहीं कभी पढ़ा नहीं लेकिन शब्द के आधार पर ये बता दिया कि ये दूद को जिवाडू विहीं करने से जुड़ी ही कोई प्रक्रिया है तो डेफिनिटली मुझे व्यक्टिगत रूप से मैं बता रहा है कि शायद ऐसा लगा हो कि जो कम व्यक्रियरिंग के लिए दुग दूध पाथ इस पर देखिये कि वर्गी साहब क्या कहते हैं वर्गी साहब ने कहा कि नहीं मुझे या तो धातु विज्ञान पढ़ना या परमानु भोतिक शास्त्र पढ़ना है मुझे डेरी इंजीनीरिंग पढ़ना ही coronavirus नहीं है मेरी choice म तुम सोच लो तुम डिसाइड कर लो दोस्तों बात खत्म हो गई अब वरगिज सहब ने क्या निरने लिया और निरने लेने के बाद क्या किया यह सब हमारे सामने मौजूद है तो दोस्तों अब फिर वरगिज सहब ने क्या निरने लिया और निरने लेने के बाद क्या क्या क सब कुछ इतिहास के पन्नों में दर्ज है, अमूल के रूप में हम सब उसे चानते हैं, क्या आप जानते हैं कि भारत में जो दुग्द दिवस मनाया जाता है, रास्ट्रिय दुग्द दिवस, वो किस डेट को मनाया जाता है, इसकी बहुत कम चर्चा होती है, वह डेट है 26 न और आपने ध्यान दिया होगा कि मैंने शुरू में आपको बताया था कि 26 नवंबर को ही वर्गिस सहब का जन्म हुआ था, यानि कि उनके जन्म दिन को रास्ट्रिय दुग्द दिवस के रूप में हमारा देश मनाता है और उन्हें याद करता है, उनके कंट्रिबूशन को याद करता है, फ्रिंट्स यहाँ जो मैंने आपको एक जीवन यात्रा बताई है वर्गिस कूरियर सहब की, इसको आप कहानी मत समझें, यह एक सची घटना है, यह एक जिंदगी है, एक ऐसे जिंदगी है जो इन सच्चाईयों से होकर के गुजरी है, यह यथार्थ है, यह यहाँ कोई आदर्श नहीं है, यहाँ कोई उकसाने वाली बात नहीं है, यहाँ कोई नारे बाजी नहीं है, यहाँ कोई उपदेश नहीं है, यह एक जिंदगी की प्रत्यक्ष कहानी है, और यह कोई हजार दो हजार साल पहले की कहानी नहीं है, कि उसमें कुछ मिलावट कर करने की कोशिश कीजिए और वर्गिस सहब के डिसीजन को देखिए कि क्या क्या वो चाहते थे लेकिन उन्हें क्या करना पड़ा और जब उन्हें वो करना पड़ गया तो उसमें उन्होंने क्या कमाल करके दिखाया यानि कि उन्हें अपने मन के काम नहीं मिले और लेकिन जब कुछ मिल गया तो फिर उसे ही उन्होंने अपने मन का काम बनाया क्या आपको लगता है कि जो काम मिल गया है उसे जब तक हम अपने मन का काम नहीं बनाते तब तक क्या सच में इतनी बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं जो कूरियन साहम ने हासिल की है यह विचार करने की बात है और दोस्तों मुझे पूरा यकीन है कि आप सब इस पर पूरी गंभीरता और सम्वेदनशीलता के साथ बिजार करेंगे। तो दोस्तों आज बस इतना ही, नमस्तुर।